सो, आज की वीडियो का टॉपिक है हम डेटा को कैसे एनालाइज कर सकते हैं Google Analytics से। Hi guys welcome to my channel Manishdna. I hope अगर आप मेरे चैनल तक आए हैं तो ऑफकोर्स आपको freelance में, कंसल्टिंग में, इंडिपेंडेंट लोकेशन में, पर्सनल ब्रांडिंग में एंड ऑफकोर्स Analytics में बिलीव है, आपको लगता है कि ये इन चीज़ों का स्कोप है, आगे फ्यूचर इसी का है, तभी आप मेरे चैनल तक आए हो। एंड ऑफकोर्स आपका जो लैंग्वेज प्रेफर्ड होएगी वो हमेशा हिंदी रही होगी, तभी आप मेरे चैनल तक आए हो। बिकॉज आई रियली वांट कि मैं जितना ज़्यादा लोगों तक अपनी बात पहुंचा सकूं, and specially tier one, tier two, tier three states अपनी कंट्री में, उतना बेटर रहेगा। बिकॉज आई रियली वांट, क्योंकि जो मैं टॉपिक्स उठाता हूँ या मैं जो डिस्कशंस करता हूँ, मुझे पता है कि इनके बाद आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, पैसे कमा सकते हैं, फ्रीलांस कर सकते हैं, जॉब मिल सकती है, जिसमें लैंग्वेज का कोई बैरियर नहीं है। क्योंकि मैं हमेशा ये मानता था कि लैंग्वेज का बैरियर क्यों है, क्यों लोग सोचते हैं इंग्लिश आनी चाहिए, जर्मन लैंग्वेज आनी चाहिए, फ्रेंच लैंग्वेज आनी चाहिए तभी आपको मिलेगा। ऐसा कुछ भी नहीं होता, ये सिर्फ हमारा मन का ही डाउट है, दैट्स अ सेल्फ डाउट जो हमें लगता है। बट मैंने खुद जॉब करी है, ऑफकोर्स मैं यूजली मैं कॉर्पोरेट में था एंड वहाँ पे तो प्रेफर्ड लैंग्वेज जो थी इंग्लिश थी। मैं बाहर भी रहा तो ऑफकोर्स मेरी इंग्लिश लैंग्वेज अच्छी हो गई, बट मैंने फिर भी ये ट्राई किया कि मैं अब अगर अपनी ऑडियंस तक पहुँचूँ तो मैं उस लैंग्वेज में पहुँचूँ सो तो मैं ज़्यादा लोगों तक अपनी बात पहुँचा सकूँ। सो आज की वीडियो का टॉपिक है हम डेटा को कैसे एनालाइज कर सकते हैं Google Analytics से। मैंने अभी तक दो वीडियो बनाई थी Google Analytics पे, उसका लिंक आपको मेरी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो मैं इसमें आई बटन पे लिंक डाल दूंगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। Google Analytics क्या होता है, Google Analytics में कस्टम रिपोर्ट्स कैसे बनती हैं, डैशबोर्ड कैसे बनते हैं, कैसे हम उसमें से ज़्यादा पैसा कमा के फ्रीलांस कर सकते हैं, बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। तो आज की डेट में बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये समझना कि डेटा को कैसे एनालाइज किया जाता है, और मैं वो आपको डिटेल tutorial में समझाऊंगा अपने लैपटॉप screen पे। बट उससे पहले आप मेक श्योर कर लीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जब भी मैं कोई डिटेल्ड वीडियो बनाऊं तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए एंड आप ऑटोमेटिकली मेरे चैनल पे आके वो कंप्लीट tutorial चेक कर लीजिए एंड देन उसकी, उसको अपनी पर्सनल लाइफ में इंप्लीमेंट कर लीजिए, चाहे freelancing में या जॉब में। तो चलते हैं मेरी लैपटॉप screen पे, जहां मैं समझाने वाला हूं कि Google Analytics को यूज कैसे कर सकते हैं, उसका डेटा को एनालाइज कैसे कर सकते हैं।
अब हम लैपटॉप screen पे ये बात करने वाले हैं कि Google Analytics में डेटा को एनालाइज कैसे किया जाता है। ये है सबसे पावरफुल क्वेश्चन। <laughs> तो एक्चुअली में लोगों को टेक प्लेटफॉर्म समझ आ जाता है, लोगों को ये समझ आ जाता है कि अच्छा हम Analytics को यूज़ करना है तो हमें Google Analytics करना है। बट बहुत बार कंपनी ऐसा बोलती हैं, चाहे आपकी अपनी कंपनी हो, आप बिजनेस ओनर हो, जॉब करते हो या फ्रीलांस करते हो, तो बहुत बार कंपनी या क्लाइंट्स या प्रोस्पेक्ट्स आपको ये बोलते हैं कि हमें ये बताओ कि डेटा क्या बता रहा है हमें। हमें ये पता है कि रिपोर्ट्स कैसे बनती हैं, हमें पता है डैशबोर्ड्स कैसे बनते हैं, हमें पता है Google Analytics क्या होता है। एंड अगर आपको ये सब चीज़ें नहीं पता बाय द वे, तो मैंने इन सब की बहुत डिटेल्ड ट्यूटोरियल्स बना रखी हैं, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। मेरे लिंक्स मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अदरवाइज आई बटन पे ऊपर मिल जाएंगे आपको लिंक्स, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। मैंने बहुत डिटेल तरीके में समझा रखा है Google Analytics क्या होता है, कस्टम रिपोर्ट्स कैसे बनती हैं, डैशबोर्ड्स कैसे बनते हैं, सो दैट आप freelancing भी स्टार्ट कर सकते हैं, अपने जॉब में करियर भी स्विच कर सकते हैं, प्रमोशन भी ले सकते हैं, व्हाटएवर व्हाटएवर। बहुत बार लोग ये तो कह देते हैं कि हमें एनालाइज करना आता है, बट जब उनसे एनालिसिस बोली जाती है करने को, तब वो सिर्फ बेसिक बेसिक चीज़ें उनको समझा पाते हैं कि एग्जाम्पल आपके इस पेज से ड्रॉप ऑफ है, आपके एग्जाम्पल ये डिवाइस से ड्रॉप ऑफ है, बट वो पूछना चाहते हैं क्यों ड्रॉप ऑफ है, कहाँ से ड्रॉप ऑफ है। एग्जाम्पल जैसे लास्ट टाइम हमने एग्जाम्पल लिया था पिछले वाले एक डिटेल tutorial में जब हमने कस्टम रिपोर्ट बनाई थी कि आ, मेरा जो मोबाइल का जो कन्वर्जन रेट था वो डाउन था डेस्कटॉप के कन्वर्जन रेट से। तो फिर हमने कस्टम रिपोर्ट बनाई और चेकआउट किया कि अच्छा वो कौन से पेज से डाउन था। पेज के बाद हमने चेक किया अच्छा कौन सी सिटी से डाउन था, तो हम बता पाए अच्छा जी कोई जो भी आपके लंदन को हैंडल करता है, लंदन सिटी को, वहाँ से ड्रॉप है, उन पेजेस से ड्रॉप है। तो ये बेसिक आइडियाज था। लेकिन इस वीडियो में हम एडवांस चीज़ें बताएंगे कि स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस क्या होती है कि अगर आपसे कोई पूछ ले कि अच्छा मेरे को ना डेटा को एनालाइज करके बताओ, तो अब हम वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए <laughs> स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अपने ऑडियंस से। तो अगर आपसे कोई भी पूछे कि पहले मेरे डेटा को एनालाइज करके बताओ, तो आप सबसे पहले क्या करो, मोबाइल के ओवरव्यू में चले जाओ एंड यहाँ पे आपको मिल जाएगी डिवाइस की रिपोर्ट। और डिवाइस की रिपोर्ट होती क्या है? डिवाइस की रिपोर्ट होती है जिसमें पता लगेगा डेस्कटॉप क्या होता है, मोबाइल क्या होता है, टेबलेट क्या होता है। अब आपको उनको ये बताना पड़ेगा कि ऑफकोर्स आपको पहले उनका बिजनेस को केपीआई समझना पड़ेगा कि क्या उनका बिजनेस का नेचर क्या है जिसके बेसिस पे उन्होंने केपीआई सेट किया। क्या वो एक बुकिंग कंपनी है जिसमें जैसे बुकिंग्स होती है, ट्रांजेक्शन होती है, तो उनके लिए कन्वर्जन रेट बहुत इंपॉर्टेंट है। वो एक ब्लॉग कंपनी है, कंटेंट बेस्ड कंपनी है, न्यूज़ की कंपनी है, मीडिया की कंपनी है, तो उनके लिए जो बिहेवियर जो मैट्रिक्स होते हैं जैसे bounce rate, pages per session, average session duration, कितने लोग आ रहे हैं, कितने लोग बाउंस हो रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। तो ये हम समझेंगे। ऑफकोर्स अगर एग्जांपल हमने अभी केस लिया है कि एक बुकिंग की वेबसाइट है, कोई ट्रैवल कंपनी की वेबसाइट है, राइट, उस पर बुकिंग आती है बहुत सारी। तो सबसे पहले तो आपको ये समझाना है उनको कि देखो सर, जो सबसे मेजर जो प्रॉब्लम है आपकी ओवरऑल बिजनेस में वो है मोबाइल। जैसे आप देख सकते हैं कि मैंने कंपैरिजन ले रखा है फरवरी का और जनवरी का, तो आप ये बता सकते हैं कि सर जो सबसे बड़ा जो मेजर प्रॉब्लम है वो आपका मोबाइल की कन्वर्जन रेट का। अब वो ये भी तो बोल सकता है कि नहीं मेरा तो मोबाइल में ट्रैफिक आ रहा है। यस, मोबाइल में ट्रैफिक आ रहा है एंड वो ऑफकोर्स डेस्कटॉप से कम है, बट जो ट्रैफिक आ रहा है मोबाइल में वो कन्वर्ट नहीं हो रहा। तो हमें उनकी जर्नी को, उनको ऑप्टिमाइज करना सीखना पड़ेगा। हमें ये बताना पड़ेगा कि कितना कन्वर्जन रेट डाउन है एंड वो कितना ऊपर हो सकता है। एग्जाम्पल डेस्कटॉप के केस में अब थ्री परसेंट है इस मंथ का, आई मीन लास्ट मंथ का थ्री परसेंट हो चुका है।
तो आपको इनके बताना है कि अगर हम मोबाइल में पॉइंट फाइव से थ्री परसेंट तक जाते हैं, जो कि डेस्कटॉप में गया है एंड पॉसिबिलिटी है कि मोबाइल में उतना जा, चला जाए, तो हमारा जो ओवरऑल कन्वर्जन रेट होगा, मतलब ओवरऑल जो बुकिंग कन्वर्ट होएगी वो एग्जाम्पल 2.5% से ज़्यादा बुक होएगी। तो आज की डेट में अगर एग्जाम्पल टोटल एग्जाम्पल 50 बुकिंग्स हो रही है तो वो शायद 60 बुकिंग होनी स्टार्ट हो जाए, 65 बुकिंग होनी स्टार्ट हो जाए। तो ऑफकोर्स आपको वो मैथ करना पड़ेगा, वो समझाना पड़ेगा उनको। बट जो ओवरऑल आइडिया होगा, सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा कि अच्छा कौन से डिवाइस से ज़्यादा बुकिंग्स आ रही हैं एंड किसके कन्वर्जन रेट पे प्रॉब्लम है। ये भी हो सकता था कि मोबाइल का ट्रैफिक आता बट मोबाइल का कन्वर्जन रेट अच्छा होता। एग्जाम्पल ये भी टू परसेंट होता, ये भी टू पॉइंट फाइव परसेंट होता। तो आपको ये समझ आता कि अच्छा कन्वर्जन की प्रॉब्लम नहीं है, कि हाँ मेरा कुछ मोबाइल या कुछ ऑप्टिमाइज करने का नीड नहीं है, मेरे को सिर्फ ट्रैफिक बढ़ाना पड़ेगा। तो ऑफकोर्स फिर हम सोर्स पे चलते हैं, मतलब चैनल्स के डेटा पे चलते हैं। बट सबसे पहला जो प्रॉब्लम मेरे को दिख गई डिवाइस लेवल पे, वो यही दिख गई कि यहाँ पे जो इशू है वो मोबाइल की कन्वर्जन रेट पे। ठीक है जी। अब एग्जांपल आपने चेकआउट कर लिया, अच्छा हाँ यार मोबाइल कन्वर्जन रेट की प्रॉब्लम है, इसके अलावा क्या प्रॉब्लम है। तो अब हम चलेंगे next which is the geography report, location report. हमें ये बतानी पड़ेगी अच्छा कौन सी सिटी में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है या कौन सी कंट्री में सबसे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है। एग्जाम्पल आपकी जो वेबसाइट है या जो जिस भी क्लाइंट के लिए काम कर रहे हो, आपको पता है जैसे वो ट्रैवल कंपनी है जो हमने एग्जाम्पल ले रखा है, वो बहुत अलग अलग सिटीज़ पे काम करती है। तो आपको उनको बताना पड़ेगा अच्छा कौन सी सिटी का ज़्यादा अच्छा कन्वर्जन रेट है। हो सकता है कि उनके ओवरऑल वेबसाइट में कुछ इशू हो, हो सकता है उनकी साइट स्पीड में इशू हो, हो सकता है डेस्कटॉप या मोबाइल में कुछ इशू हो। अब ऑफकोर्स हमने मोबाइल एज एन ओवरऑल तो चेकआउट कर लिया तो मोस्टली हमें आंसर मोबाइल से मिल जाएंगे। बट अब जैसे हम देखते हैं कि सैन फ्रांसिस्को, सैन फ्रांसिस्को में ऐसा कुछ हुआ जिसमें हमारे ट्रैफिक सेम रहा। आप देख रहे हैं अप्रॉक्सीमेटली सिर्फ सेवन परसेंट का डिफरेंस है, इतना खास डिफरेंस नहीं था। सिक्स फोर्टी फाइव से सिक्स नाइन्टी फोर हुआ। बट अगर आप ट्रांसेक्शन देख रहे हैं तो हंड्रेड ट्वेंटी थ्री परसेंट बढ़ गई, सिक्सटी वन से हंड्रेड थर्टी सिक्स हो गई। रेवेन्यू टू हंड्रेड फिफ्टी परसेंट बढ़ गया, फोर थाउजेंड डॉलर से ले हो गया fifteen thousand dollars and conversion rate हो गया डबल। तो आपको अपने सीईओ को, सीएमओ को, अपने मार्केटिंग हेड को, मार्केटिंग डायरेक्टर को ये बताना पड़ेगा कि सर मैंने डेटा को एनालाइज किया है एंड उसमें ओवरऑल बाकी जितनी भी सिटीज़ थी वो ओवरऑल सेम सेम थी। जैसे न्यूयॉर्क का आप देख सकते हो, लंदन का देख सकते हो, जैन सैन होसे का देख सकते हो, बट सैन फ्रांसिस्को में सर कुछ हुआ है एंड हमारी बुकिंग्स बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुई है। हो सकता है कि आपकी कंपनी में कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च हुआ सैन फ्रांसिस्को, या हो सकता है आपने कोई एड रन करी हो, तो आपको ये चीज़ अपनी मार्केटिंग टीम तक डिलीवर करना पड़ेगा, एक एनालिसिस करके देनी पड़ेगी सैन फ्रांसिस्को में इंक्रीज हुआ है एंड उसका डबल कन्वर्जन रेट हो गया। हो सकता है कि सेम चीज़ जो भी आपने सैन फ्रांसिस्को में करी है, सेम चीज़ आप बाकी सिटीज़ में कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल इस वाले केस में एग्जाम्पल हम न्यूयॉर्क में कर सकते हैं, हम सैन होजे में कर सकते हैं, एग्जाम्पल हम सिंगापुर में कर सकते हैं। सिंगापुर में आप देख सकते हैं कि बहुत ट्रैफिक है, लाइक सिक्स हंड्रेड ट्रैफिक है, यहाँ पे भी था, सैन फ्रांसिस्को में सेवन हंड्रेड था, थोड़ा सा कम है सिंगापुर में, लेकिन सिंगापुर में कोई बुकिंग नहीं है। तो आप भी बोल सकते हैं कि अच्छा सिंगापुर में ऐसा क्या है जो सिंगापुर में बुकिंग नहीं आ रही। तो हमें इस लेवल, आई मीन इस सिटी लेवल डेटा में दो तरीके के एनालिसिस पता लग गए कि एक तो हमें सैन फ्रांसिस्को में क्या हुआ अच्छा जो हम बाकी में रेप्लिकेट कर सकते हैं, एंड सिंगापुर में क्या गलत हुआ जो कि जिसकी वजह से इश्यू आया। ठीक है जी, तो ये हो गए दो चीज़ें, पहला device and then geo. Next आता है आपका एक्विजिशन। एक्विजिशन मेरा सबसे फेवरेट होता है सोर्स और मीडियम। सोर्स और मीडियम से आपको समझ आ जाता है कि अच्छा कौन सा सोर्स मीडियम अच्छा चल रहा है। हो सकता है कि एसईओ से आपको बुकिंग ना आई हो, हो सकता है आपको सिर्फ पेड से आया हो, हो सकता है सिर्फ आपको डायरेक्ट से आया हो। एग्जाम्पल जैसे आप देख सकते हैं कि डायरेक्ट, डायरेक्ट से ट्रैफिक ऑलमोस्ट सेम रहा है, सिर्फ टू परसेंट का डिफरेंस है, बट कन्वर्जन रेट ट्वेल्व परसेंट से इंक्रीज हो गया, टू पॉइंट टू फाइव से लेके टू पॉइंट फाइव जीरो हो गया। मैं ये बता दूं टू पॉइंट फाइव, टू पॉइंट टू फाइव से टू पॉइंट फाइव कन्वर्जन रेट बहुत अच्छा होता है, क्योंकि इसको करने के लिए बहुत ज़्यादा लेबर करनी पड़ती है, बहुत ज़्यादा फैक्टर्स को कंसिडर करना पड़ता है। ये ज़रूर लगता है कन्वर्जन रेट के मामले में कि पॉइंट फाइव ही तो बड़ा है, पॉइंट टू फाइव ही तो बड़ा है, बट एक्चुअली में वो पॉइंट टू फाइव बहुत बड़ा होता है। एंड सेम चीज़ आप देख सकते हैं कि सिर्फ पॉइंट टू फाइव बढ़ने से ट्वेंटी एट परसेंट का रेवेन्यू इंक्रीज हो गया। कि at the end of the day अगर आप कोई ऐसी कंपनी के साथ काम कर रहे हैं जिनका सिर्फ एम ये है कि हमें कन्वर्जन बढ़ानी है, सेल्स बढ़ानी है, रेवेन्यू बढ़ाना है, तो अगर आपने उनको बता दिया कि कहाँ से किस पर्टिकुलर चैनल से रेवेन्यू बढ़ रहा है, तो of course it's a win win for them. Same चीज़ अगर हम गूगल सीपीसी देखेंगे, जो गूगल की पेड एड्स हैं, तो आप देखोगे हल्का सा यहाँ पे ट्रैफिक बढ़ा है। आप जाके चेकआउट कर सकते हो गूगल एड्स टीम के साथ कि अच्छा उन्होंने कोई कैंपेन नया रन किया है जिस कैंपेन की वजह से उनको ज़्यादा रेवेन्यू आ गया, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं हंड्रेड एंड ट्वेंटी परसेंट का ट्रांजैक्शन इंक्रीज हो गया एंड कन्वर्जन भी बढ़ गया कुछ एटी एट परसेंट से। तो आई एम वेरी श्योर कि जो ये इंक्रीज हुआ है ट्रैफिक एटी फोर हंड्रेड से जो नाइन्टी सिक्स हंड्रेड में हुआ है, इसी की वजह से ही ट्रांजैक्शन और रेवेन्यू बेटर हुआ। तो ऑफकोर्स आप जाके एक बार चेकआउट कर सकते हैं, उस टीम के साथ बैठ सकते हैं, ब्रेनस्टॉर्म कर सकते हैं, एंड सेम चीज़ को आप बाकी, अ, जो कैंपेन्स होंगे जो अच्छे नहीं चल रहे होंगे, या तो आप उनको पॉज कर सकते हैं, या फिर जो आपने इसमें स्ट्रैटेजी लगाई है वही आप रेप्लिकेट कर सकते हैं। ठीक है जी, नेक्स्ट आता है, ये हो गया सोर्स मीडियम। अभी तो हमने चेकआउट किया है डिवाइस, जियोग्राफी, सोर्स मीडियम। अब हम चेकआउट करेंगे कौन से लैंडिंग पेज अच्छे चल रहे हैं और कौन से लैंडिंग पेज अच्छे नहीं चल रहे। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, स्पेशली अगर आप मार्केटिंग के पार्ट हैं तो ये तो उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है। जैसे अभी चेक कर सकते हैं लैंडिंग पेज पे, जैसे होम है तो होम आपका ऑलमोस्ट सेम रहा है, मतलब कन्वर्जन जो था वो 0.79 से 0.75 हुआ। जैसे आप देख रहे हैं कि इस पेज में अगर बात करें Google redesign shop by brand और यूट्यूब है, इसका जो कन्वर्जन रेट है वो 180% बढ़ गया। Can you beat that? 180% conversion rate बढ़ गया इस पर्टिकुलर लैंडिंग पेज का। ऐसा क्या हुआ? हो सकता है कि इस चा-, इस पेज को आपने ऑप्टिमाइज किया हो, इस पेज पे नई कोई गूगल ओ, यूट्यूब की वीडियो गई हो जो वायरल हो गई हो। तो there are lot of different factors. अब आपको इस ऑफकोर्स पेज पे जाना पड़ेगा, आप इसको इस बटन को क्लिक करेंगे तो ये आपको डायरेक्टली उस पेज पे ले जाएगा।
आप चेकआउट कर सकते हैं क्या ऐड हुआ क्या ऐड नहीं हुआ। अदरवाइज जो भी टीम कंटेंट लिखती है या यूट्यूब का ब्लॉग लिखती है, आप जाके उनसे चेकआउट कर सकते हैं कि उन्होंने ऐसा क्या किया है जिसकी वजह से 180% का इंक्रीज हुआ। एंड ऑफकोर्स जो आप एक एनालिसिस बना रहे होगे अपने सीनियर हेड्स के लिए, आप ये वाला पॉइंट भी मेंशन कर सकते हैं कि जो भी आपको पेजेस मिलेंगे आप जाके उनको बता सकते हैं कि अच्छा इस पेज में ये अच्छा रहा, इस पेज में ये अच्छा नहीं रहा। ठीक है जी, ये हो गई चार चीज़ें। अब हम चलते हैं जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है वो होता है ई कॉमर्स। एंड कभी भी कोई एनालिसिस स्टार्ट कीजिए तो सबसे इंपॉर्टेंट है ये अपने स्टेक होल्डर्स को बताना कि एक्चुअली में ओवरऑल लेवल पे कितना इंक्रीज हुआ। अगर आप पहले स्टार्ट करेंगे ना डिवाइस में ये इंक्रीज हुआ, ये ड्रॉप हुआ, जियोग्राफी में ये इंक्रीज हुआ, ये ड्रॉप हुआ, ये पेज लेवल में भी प्रॉब्लम हुई, ये पेज लेवल में प्रॉब्लम नहीं हुई, ये सोर्स मीडियम में प्रॉब्लम हुई, ये सोर्स मीडियम में प्रॉब्लम नहीं हुई। सबसे इंपॉर्टेंट है कोई भी एनालिसिस स्टार्ट करने से पहले कि आपको उसको ओवरव्यू देना है कि इस महीने हमारे पास कितनी सेल्स आई, अच्छी आई तब भी बताना है, नहीं अच्छी है तब भी बताना है। अच्छी आएगी तो आपको बताना है कि और हम अच्छा कैसे कर सकते हैं, अगर नहीं अच्छी है तो ऑफकोर्स आपको अपने स्टेक होल्डर्स को उसका मेजर रीजन तो बताना ही पड़ेगा। तो जैसे मैंने आपको अपने फर्स्ट और सेकंड वीडियो में थोड़ा सा बेसिक आइडिया दिया था, अब अगेन अगर आपको ये वीडियो बहुत हैवी लग रही हो आप चेकआउट कर सकते हैं मेरी फर्स्ट और सेकंड tutorial जो मैंने इसका पार्ट सीरीज बनाए थे Google Analytics की, मैं उसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखूंगा, अदरवाइज आई बटन में भी आपको मिल जाएंगे। बट प्लीज़ मेक श्योर ये तीनों सीरीज को आराम आराम से पॉज करके, नोट्स लेके, पेन डॉक्यूमेंट लेके आराम से देखिए, क्योंकि तभी आपको समझ आएगा कि Google Analytics को यूज कैसे करा जाता है। क्योंकि आपको सारे जो लोग मिलेंगे, कंटेंट क्रिएटर्स मिलेंगे, वो सिर्फ समझाएंगे Google Analytics होता क्या है, Google Analytics का बेसिक का वर्जन क्या है। बट मैंने आपको सिखा दिया बेसिक, एडवांस एंड डेटा को कैसे एनालाइज करा जाता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। तो जैसे आपने अब आप देख रहे हैं इस ई कॉमर्स ओवरव्यू में आपको पता चलेगा अच्छा ठीक है मेरा रेवेन्यू कितना इंक्रीज हुआ, कन्वर्जन रेट कितना इंक्रीज हुआ, एवरेज ऑर्डर वैल्यू कितनी बढ़ी। तो ये सब बेसिक चीज़ें अगर आप एक एनालिसिस में डालोगे एंड चार या पांच पेज की एनालिसिस बनाओगे तो एटलीस्ट आपको ओवरव्यू मिल जाएगा। एंड उसके बाद फिर आपसे जो सीनियर आपके स्टेक होल्डर्स होंगे या आपके जो क्लाइंट्स होंगे, फिर वो आपसे क्वेश्चंस पूछने स्टार्ट करेंगे। तो जब तक उनको वो डेटा नहीं दिखेगा, जब तक आप उनको एक सही तरीके से एक स्ट्रक्चर्ड वे में डेटा को एनालाइज करके नहीं दिखाओगे, तो उनको ये नहीं पता लगेगा कि हमें क्वेश्चंस कैसे पूछने हैं। And it is always very important कि जब भी आप ई कॉमर्स ओवरव्यू करो या कोई भी एनालिसिस करो तो उसमें सेम टाइम फ्रेम का कंपैरिजन जरूर होना चाहिए। अगर मंथली कर रहे हैं तो मंथ वर्सेस मंथ, अगर कर रहे हैं डेली तो डेली वर्सेस डेली, वीकली कर रहे हैं तो वीकली वर्सेस वीकली, क्वार्टरली कर रहे हैं तो क्वार्टरली वर्सेस क्वार्टरली, ईयरली कर रहे हैं तो ईयरली वर्सेस ईयरली। क्योंकि जैसे अगर एग्जांपल आप सेलिब्रेट कर रहे हैं, एग्जांपल आपके कंपनी में ईस्टर आने वाला है, तो वो देखना चाहेंगे अच्छा लास्ट ईस्टर में क्या अच्छा हुआ, इस बार हम क्या कर सकते हैं। तो आपको एनालिसिस करनी पड़ेगी लास्ट ईस्टर की, मतलब 2021 की। तो सेम चीज़ आपको एक एनालिसिस की शीट बनानी पड़ेगी, स्टेक होल्डर्स को देना पड़ेगा, उनके साथ ब्रेनस्टॉर्म करना पड़ेगा क्या अच्छा था क्या बुरा था, सो दैट जब आप इस टाइम ईस्टर के लिए प्रिपरेशन करें या जब प्रिपरेशन खत्म करने वाले हो तो आपको ये पता हो कि हम कितना रेवेन्यू, कितना कन्वर्जन एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपने बिजनेस में से। तो ये था एक डिटेल्ड tutorial Google Analytics का। एंड इसी के साथ मेरी Google Analytics सीरीज खत्म हो रही है। बट अगर आपको बहुत डिटेल में Google Analytics को समझना है, आपको लगता है कि आपको फ्रीलांसर करियर है, आपको करियर को स्विच करना है वेब और डिजिटल Analytics में, तो मैं कोहर्ट कोर्स भी चलाता हूँ, जिसमें मैं तीन से चार घंटे थर्टी टू फोर्टी बैच के स्टूडेंट्स के साथ बताता हूँ, तीन से चार दिन उनको समझाता हूँ डेटा कैसे कैसे देखा जाता है, डेटा को कैसे एनालाइज किया जाता है एंड आप अपना फ्रीलांस बिजनेस कैसे स्टार्ट कर सकते हैं data analytics में, मैं उसके बारे में समझाता हूँ। तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन जाके आप जरूर लिखिए that I want to learn Google Analytics. अगर आप ये लिखेंगे तो आप मेरी विश लिस्ट में ऐड हो सकते हैं। जब भी मैं कोहर्ट लॉन्च करूंगा तो सबसे पहले आप ही को नोटिफिकेशन आएगी एंड आपको आपका फ्री पास मिलेगा, ताकि आप अपना फ्रीलांसर करियर, आप अपनी जॉब में स्विच कर सकते हैं, जॉब का प्रमोशन ले सकते हैं Google Analytics को करके।
आई होप आपको ये डिटेल्ड वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, क्योंकि मेरे को बहुत सारे डीएम्स आते हैं, मैसेजेस आते हैं अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की, सर हमें ये तो समझ आ गया कि टेक प्लेटफॉर्म को यूज़ करना है, बट डेटा को एनालाइज कैसे करना है हमें ना ये किसी कोर्स में समझाया जाता है और ना हमें कोई ऐसा गुरु मिला है या कोच मिला है जो ये समझा सके। मैं कोई गुरु या कोच तो नहीं हूँ, बट या मैं अपने आप को टीचर ज़रूर कंसिडर करता हूँ और मैं चाहता हूँ मैं अपनी कम्युनिटी को जितना ज़्यादा सपोर्ट हो सके वो कर सकूँ, ताकि उनके लिए एक अर्निंग का सोर्स बन सके। एंड Google Analytics बहुत अच्छा अर्निंग का सोर्स है, फ्री ऑफ कॉस्ट प्लेटफॉर्म है, आपको पैसे नहीं लगाने होते। तो मेरी जो पूरी सीरीज़ है आप उसको चेकआउट कर सकते हैं, मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। एंड Google Analytics में अपने आप को एक्सपर्टीज कर सकते हैं। अगर आपको Google Analytics का स्पेशलाइजेशन कोर्स करना है, गूगल से सर्टिफाइड होना है, तो मैं उस कोर्स का भी लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। वो कोर्सेरा से है, इंग्लिश में होगा, लेकिन वो गूगल का सर्टिफाइड कोर्स है छः महीने का, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। एंड उसका भी मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बना रखा है जिसको मैं लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वरना आई बटन पे डाल दूंगा, वो आप चेकआउट कर सकते हैं। मैं बाय द वे इसका एफिलिएट मार्केटर हूँ, तो थोड़ा सा मेरे को सपोर्ट हो जाएगा अगर आप मेरे लिंक के थ्रू इस कोर्स को परचेज करेंगे। So yeah, so thank you guys, this is Manish Kumar signing off.